Hello friends, welcome to Sleepy Classes. Guys आज हम डिस्कस करेंगे स्टैटिक से inventors एंड इन्वेंशन। काफ़ी अच्छा टॉपिक है ये। गाइस 10 पीएम की सीरीज में या तो हम डिस्कस करेंगे करंट अफेयर या फिर हम डिस्कस करेंगे स्टैटिक से एक टॉपिक। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक। कंप्यूटर की इन्वेंशन किसने करी थी? तो कंप्यूटर की इन्वेंशन करी थी चार्ल्स बेबेज ने। चार्ल्स बेबेज। देखिए पहले जब कंप्यूटर इन्वेंट हुआ तो बहुत ही बल्क साइज का था। आज की डेट में आप लोग लैपटॉप यूज़ करते हो। चलिए मेरा आज का पहला सवाल आप लोग जरूर कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दीजिएगा। लैपटॉप की इन्वेंशन किसने करी थी? एंड जो हम स्मार्टफोन यूज़ करते हैं उसको बेसिकली इन्वेंट किया था आईबीएम ने। और एक सब सुपर कंप्यूटर से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, सुपर कंप्यूटर की इन्वेंशन किसने करी थी? तो सुपर कंप्यूटर की इन्वेंशन करी थी आपकी सीमोर क्रे ने। ये आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चलिए नेक्स्ट, टेलीविज़न। टेलीविज़न को बेसिकली इन्वेंट किसने करा था? जे एल बैरेट, जिन्होंने टेलीविज़न को इन्वेंट, इन्वेंट किया था। और देखिए जब टेलीविज़न इन्वेंट हुआ तो सिंगल स्क्रीन का था, और आज की डेट में हम यूज़ करते हैं एलईडी, और वो भी स्मार्ट एलईडी, जिसमें आप लोग नेटफ्लिक्स, यूट्यूब इनबिल्ट देखते हो। जस्ट आपके पास वाईफाई कनेक्शन होना चाहिए और आप बिल्कुल इंजॉय कर सकते हो एलईडी को एज अ स्मार्टफोन। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं कैलकुलेटर। कैलकुलेटर की जब इन्वेंशन हुई थी बहुत ही बल्क साइज का था। आपको ये पिक्चर देखने के बाद हारमोनियम जैसा फील आ रहा होगा कि हारमोनियम है, नहीं, ये बिल्कुल कैलकुलेटर है आपका। और कैलकुलेटर की इन्वेंशन करी थी ब्लेज पास्कल ने। आज की डेट में तो कैलकुलेटर आपके फ़ोन में होते हैं, हालांकि competitive exam में जो स्टूडेंट्स बेसिकली तैयारी कर रहे होते हैं उनको ज़रूरत नहीं होती कैलकुलेटर की, उनका जस्ट एक वैदिक मैथ स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। स्टीम कार, स्टीम कार की इन्वेंशन किसने करी थी? तो स्टीम कार की इन्वेंशन करी थी एन कुगनॉट ने। स्टीम कार भी उस टाइम आप देख सकते हैं बल्क साइज़ की थी। धीरे धीरे इसकी इन्वेंशन में आप लोग देख सकते हो कि जो साइज़ है वो बल्क से बहुत ही कंपैक्ट सा साइज़ आ गया। एटॉमिक थ्योरी, देखिए जब एटॉमिक थ्योरी की बात आती है तो हम जिक्र करेंगे डाल्टन का। हालांकि डाल्टन थ्योरी को बहुत सारे साइंटिस्ट ने चैलेंज किया था, जैसे बोर मॉडल आया था, एक रदरफोर्ड मॉडल आया था, और ये मॉडल बेसिकली एटॉमिक थ्योरी को हम अच्छे से डिस्क्राइब करते हैं, हम केमिस्ट्री में पढ़ेंगे। लेकिन जब भी आपसे पूछा जाएगा ना इन्वेंशन ऑफ एटॉमिक थ्योरी, तो आंसर आपका डाल्टन ही होगा। अब इससे रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं, मैं यहीं आपको बता देता हूँ। लाइक एज एक एटम हम कंसीडर करते हैं, एटम के बीच में न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस कैरी करता है proton and neutron. Proton carry करता है पॉजिटिव चार्ज, न्यूट्रॉन के पास कोई भी चार्ज नहीं होता। और जो हमारा न्यूक्लियस होता है, इसकी सराउंडिंग में इलेक्ट्रॉनिक जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो रिवॉल्व करते हैं। जैसे के एल एम एन ओ आपने पढ़ा होगा कि जो शेल होती है उसमें टू इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, एल में एट होते हैं। तो इस तरह से हम पढ़ सकते हैं। मैं आपको केमिस्ट्री में बहुत अच्छे से बताऊंगा ये बात। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि जो इलेक्ट्रॉन है इसकी बेसिकली इन्वेंशन किसने करी थी। तो आपको याद रखना है जो इलेक्ट्रॉन है उसकी इन्वेंशन करी थी जे जे थॉम्सन ने। उसके बाद जो प्रोटॉन है, प्रोटॉन की इन्वेंशन करी थी गोल्डस्टीन ने। हालांकि इसको चैलेंज किया था रदरफोर्ड ने, गोल्डस्टीन ने जस्ट ये कहा था कि प्रोटॉन कैरी करता है पॉजिटिव चार्ज, लेकिन फिर भी हम यही कंसीडर करके चलेंगे। उसके बाद आपका न्यूट्रॉन है, न्यूट्रॉन को बेसिकली न्यूट्रॉन की स्टडी या फिर इन्वेंशन किसने दी थी, चैडविक ने। अच्छा, एक क्वेश्चन पूछा जाता है जो पीरियोडिक टेबल है वो उसकी बेसिकली इन्वेंशन, वो इन्वेंशन किसने किया था, मंडलीव ने। कई बुक में मंडलीफ है, आपने मंडलीफ ही याद रखना है। अच्छा, एक जैसे हम लोग देखते हैं ना सोडियम, मान लो कि एक सोडियम एक एटम है, इसका एटॉमिक नंबर है ग्यारह और मास नंबर इसका है ट्वेंटी थ्री, है ना। तो कई बार क्वेश्चन पूछ के लिया जाता है कि एटॉमिक नंबर की इन्वेंशन किसने करी थी, तो आपने याद रखना है मोस्ले ने। तो यहाँ पर कुछ एक क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो डायरेक्टली आपसे पूछ लिए जाते हैं, तो आपने याद रखने हैं। तो चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा गैसोलीन कार। गैसोलीन कार की जो इन्वेंशन है वो करी थी कार्ल बेंज ने। सबसे पहले ये गैसोलीन कार इस तरह से दिखती थी और ये है कार्ल बेंज। चलिए नेक्स्ट देखते हैं रेडियो। रेडियो भी बहुत बल्क साइज का था। जो रेडियो है उसकी इन्वेंशन करी थी गुग्लिमो मार्कोनी ने। बहुत इंपॉर्टेंट है ये नेम। चलिए उसके बाद देखते हैं रेडियम। रेडियम की थ्योरी ये आप सब जानते होंगे, इनको टू टाइम्स नोबेल प्राइज़ भी दिया जा चुका है। तो आज का मेरा सेकंड क्वेश्चन है कि जो मैरी क्यूरी थी उनको बेसिकली नोबेल प्राइज़, चलो मैं बता देता हूँ क्वेश्चन को, आप मैं और थोड़ा सा आसान कर देता हूँ। नाइनटीन ज़ीरो थ्री में एक नोबेल प्राइज़ दिया गया था, एक नाइनटीन इलेवन में दिया गया था। आपको बस ये बताना है कि नोबेल प्राइज़ नाइनटीन ज़ीरो थ्री में किस में मिला था और नाइनटीन इलेवन में किस में मिला था, बस ये आप लोगों को आंसर करना है। और इनकी जो डेथ है वो भी रेडी, रेडियम की वजह से हुई थी। चलिए chicken pox vaccine, chicken pox vaccine की बेसिकली इन्वेंशन करी थी एडवर्ड जेनर ने।
उसके बाद नेक्स्ट है आपका डीएनए स्ट्रक्चर। जैसे हम लोग कोरोना वायरस के ड्यूरेशन में हम लोगों ने पढ़ा कि कोरोना वायरस किसको अफेक्ट कर रहा है, आरएनए को, डीएनए को, ये वर्ड आपने सुना होगा, फैमिलियर होंगे, बाकी बायोलॉजी में आपको लोग मैं कवर करवाऊंगा ये। तो डीएनए का जो स्ट्रक्चर है वो किसने दिया था, वाटसन एंड क्रिक ने। ये स्ट्रक्चर बेसिकली समझाते हुए वाटसन एंड क्रिक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है डायनामाइट। डायनामाइट आप लोग समझते हैं एक तरह का बॉम्ब है, और डायनामाइट की जो बेसिकली इन्वेंशन है ये किसने करी थी, अल्फ्रेड नोबल, अल्फ्रेड नोबल। चलिए नेक्स्ट फ़ारेनहाइट। बेसिकली टेम्परेचर की इन्वेंशन किसने करी थी, फ़ारेनहाइट ने। चलिए उसके बाद थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन। और ये जो पर्सन है चार्ल्स डार्विन, जिन्होंने थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन दिया था, इनके जो मोटिवेशनल कोट होते हैं बहुत ही अच्छे होते हैं। आप बेसिकली इनको फॉलो कर सकते हो अगर आपको एज अ मोटिवेशनल किसी पर्सन की गाइडेंस चाहिए। यहाँ पर भी मैंने एक मोटिवेशनल कोट उठाया इनका, a man who dares to waste one hour of time has to discover the value of life. हम बहुत ही समय ख़राब कर देते हैं अपना स्मार्टफोन पर लगे रहते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया था, एक एप्लीकेशन है फॉरेस्ट, इसको डाउनलोड कीजिए, आपको अपने समय की कीमत का पता लगेगा, आप समय बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे अपना, और स्टडी में एक बिल्कुल कंसिस्टेंसी आएगी फॉरेस्ट ऐप डाउनलोड करने के बाद। जैसे जैसे प्लांट ग्रो करेगा आपको अच्छा लगेगा कि हमारी कंसिस्टेंसी भी बढ़ रही है और हम अपने पेपर की अच्छे से तैयारी कर पा रहे हैं। चलिए theory of relativity, theory of relativity दी है आइंस्टीन ने। आइंस्टीन की जो बेसिकली थ्योरी है वो भी काफ़ी अच्छी रही है और यहाँ इनकी कोट्स पे आप पढ़ सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट चलते हैं, थ्योरी ऑफ ग्रेविटेशनल मोशन। इसको तो मुझे बताने का बिल्कुल भी ज़रूरत ही नहीं है। ग्रेविटेशनल मोशन की जो थ्योरी है वो दी है इसाक न्यूटन ने। ये आप पिक्चर से बेसिकली आपको याद आ गया होगा, सेब गिरते हुए ये पिक्चर डेफिनेटली आपने एनसीईआरटी की बुक्स में देखी होगी। चलिए उसके बाद है मलेरिया पैरासाइट। देखिए आज की डेट में जो कोविड नाइन्टीन से बुरा हाल है और हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी ने एट जनवरी को कोरोना वैक्सीन को बेसिकली हमारे इंडिया को आ, समर्पित किया कि अब हमारे देश ने एक कोविड की जो वैक्सीन निकाली है उसे एटलीस्ट हम लोगों को एक रिहात मिला है। और ऐसी ही मलेरिया में बहुत ही ज़्यादा जाने गई थी और मलेरिया की जो वैक्सीन है वो बनाई थी, यहाँ पर नाम लिखा हुआ है रोनाल्ड रोस, तो आपने याद रखना है। काफ़ी अच्छी ये बेसिकली इन्वेंशन थी, इससे काफ़ी जाने चली गई थी मलेरिया जब उस टाइम फैला था। सेफ्टी पिन, सेफ्टी पिन जो है ये लेकर आए थे वाल्टर वाल्टर। तो चलिए नेक्स्ट है आपका कैमरा। कैमरा भी जब आया था बहुत ही बल्क साइज का था और इन पर्सन को आप जानते होंगे। चलिए आज का मेरा थर्ड क्वेश्चन है, जो बराक ओबामा है, जो यूएस के प्रेसिडेंट रह चुके हैं, इनकी एक बुक है जिसको लेकर इंडिया में बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी हुई है। काफ़ी पॉलिटिशियन का इन्होंने जिक्र करा है उस बुक में, तो आपने उस बुक का नाम मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में। जो कैमरा है इसकी इन्वेंशन करी थी बेसिकली स्टीवन सेसन ने, स्टीवन सेसन। और ये तो बेसिकली लोगों के लिए भगवान होंगे जो यूज़ करते हैं कैमरे का सबसे ज़्यादा, जो रील्स बनाते हैं या फिर पहले टिकटॉक्स बनाते थे या जो सेल्फी को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, सेल्फी वगैरह के जो शौकीन होते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छी इन्वेंशन करी है इन्होंने। उसके बाद है डीजल इंजन। डीजल इंजन जब स्टार्टिंग में आया था ये भी काफ़ी बल्क साइज़ का था। यहाँ पे इनका नाम लिखा ही हुआ है रुडोल्फ डीजल, ये लेकर आए थे डीजल इंजन की इन्वेंशन को। चलिए उसके बाद देखते हैं रिवॉल्वर। जो रिवॉल्वर है इनको इसकी बेसिकली इन्वेंशन करी थी सैमुअल कोल्ट। यहाँ पर इनका भी यहाँ पर नाम लिखा हुआ है, तो आप देख सकते हैं जब रिवॉल्वर स्टार्टिंग में आई थी इस तरह से दिखती थी। उसके बाद है ए के फोर्टी सेवन। ये तो न्यूज़ चैनल में भी चलता रहता है। ए के फोर्टी सेवन जो टेररिस्ट हैं वो बेसिकली ए के फोर्टी सेवन कैरी करते हैं, या फिर हमारी जो आर्मी है उनके पास होती है ए के फोर्टी सेवन। और ए के फोर्टी सेवन की जो इन्वेंशन है वो करी थी जिनके नाम पे ए के फोर्टी सेवन है, तो मैं आपको नाम बता देता हूँ पहले। ऑटोमेटिक इसका नाम है, फुल फॉर्म है मतलब ए के फोर्टी सेवन की, ऑटोमेटिक क्लाशनिकोव। और जो क्लाशनिकोव हैं इनका मतलब बेसिकली नाम है एम क्लाशनिकोव, इन्होंने ही ए के फोर्टी सेवन की इन्वेंट इन्वेंशन की थी। उसके बाद है एटम बॉम्ब। एटम बॉम्ब की इन्वेंशन करी थी जूलियस रॉबर्ट ओपनहीमर ने। और इसके साथ साथ ना बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, एटम बॉम्ब की जो इन्वेंशन है वो जूलियस रॉबर्ट ने करी थी। समटाइम्स क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बॉम्ब की इन्वेंशन किसने करी थी, तो आपने याद रखना है एडवर्ड एडवर्ड लेलर ने। यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि जो एटम बॉम्ब है वो अलग है और बॉम्ब है वो अलग है। तो चलिए नेक्स्ट चलते हैं एसी। ये हमारे आजकल घरों में इसकी बेसिकली सबसे ज़्यादा नीड होती है गर्मियों में, सर्दियों में तो खैर बिल्कुल भी इसकी नीड नहीं होती हमें। एयर कंडीशनर, एयर कंडीशनर जो होता है वो बेसिकली उसकी इन्वेंशन किसने करी थी, विलिस कैरी। आप लोग देखते होंगे एक कंपनी, इस कंपनी का बेसिकली एसी भी आता है, कैरियर एसी है ना, तो इससे भी आप लोग याद कर सकते हो विलिस कैरियर। उसके बाद आगे चलते हैं देखिए गाइस, कुछ इन्वेंशन मैं आप लोगों को बता देता हूँ जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अभी वीडियो सेशन ख़त्म नहीं हुआ। जैसे समटाइम्स क्वेश्चन पूछ लिया जाता है फाउंटेन पेन, फाउंटेन पेन की जिसने इन्वेंशन करी थी, इनकी मेरे को पिक्चर कहीं मिली नहीं, तो आपको मैं बता रहा हूँ एल वाटरमैन, यहाँ मैं दोबारा लिख देता हूँ एल वाटरमैन। उसके बाद मैं अपनी तरफ से आपसे कुछ क्वेश्चन पूछ रहा हूँ। लाफिंग गैस का आपने बताना है, ये फोर्थ क्वेश्चन है आज का। लाफिंग गैस की इन्वेंशन किसने करी थी? चलो मैं बता ही देता हूँ, प्रीस्टली ने। तीन क्वेश्चन का ही आपने आंसर देना है। उसके बाद है सी आर टी जो ट्यूब है, इसकी इन्वेंशन किसने करी थी? फर्डिनेंड ब्रॉन ने। एंड देन टेलीस्कोप, ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है टेलीस्कोप, ये मुझे ऐसे ही याद आ गया पढ़ाते पढ़ाते। एडविन हबल, आपने देखा भी होगा हबल टेलीस्कोप, जरूर सुना होगा आप लोगों ने, हबल टेलीस्कोप का यूज़ किया जाता है बहुत ज़्यादा नासा के द्वारा। तो ये कुछ इन्वेंशन है जो आपको पता होना चाहिए। Thank you guys. और ये जो सीरीज़ है स्टैटिक एंड करंट की, डेफिनेटली आपको बहुत हेल्प करेगी, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। इवन बैंकिंग में भी आज की डेट में स्टैटिक पूछा जाता है, जैसे नेशनल पार्क से क्वेश्चन आ जाता है, डैम से क्वेश्चन आ जाता है, एंड समटाइम्स पावर प्लांट से क्वेश्चन आ जाता है, या फिर इंपॉर्टेंट स्टेडियम पूछ लिए जाते हैं, या फिर ऐसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बताइए मूसी रिवर की बिल्कुल किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है, हैदराबाद। ऐसे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो ये इसके लिए हम स्पेशल एक सीरीज़ चला चलाई है हमने, टेन पी एम सीरीज़, और इस सीरीज़ में जो आपके डेली के करंट अफेयर होते हैं उनको भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, साथ साथ जो स्टैटिक के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए guys, thank you so much.